आज की वीडियो में हम देखेंगे बच्चों को ब्यंजन लिखना कैसे सिखाए अगर बनाने के लिए हमें क्या करना है इस तरीके से एक standing line यहाँ पर हम इन तीन लाइनों का यूज करेंगे क्योंकि अगर हम एक box में लिखेंगे तो यहाँ पर बहुत छोटा हो जाएगा और बच्ची इतना छोटा नहीं लिख पाते हैं तो यहाँ पर हमें इन तीन लाइनों के बीच में एक standing line खीचनी है और फिर यह जो बीच वाली line है यहाँ से इस तरीके से pencil रखते हुए बच्चे को बनाना एक goal और फिर यह जहाँ पर आके खतम होता यहीं से एक उठा करके down curve तो यह बन गया हमारा कर इसके उपर लगा देंगे line फिर खा बनाने के लिए इस तरीके से inverted curve और इसको ले जाएंगे यहाँ तक इसके बाद में एक standing line और फिर यहाँ पर बना देंगे goal और इसके उपर sleeping line यह बन गया curve गह बनाने के लिए इस तरीके से एक standing line और इसे लाके नीचे इस तरह मोड देंगे फिर इसके बगल में एक standing line यहाँ तक और फिर इसके उपर sleeping line गह बनाने के लिए हम बनाएंगे curve इस तरीके से और फिर यहीं से उठा करके दूसरा कर्व यह ले जाएंगे थोड़ा उपर तक और फिर यहां से एक standing line और फिर इसके उपर एक sleeping line